Hello friends, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ लॉरियल के कास्टिंग क्रेम ग्लॉस का रिव्यू। और ये शेड मैं पहली बार इस्तेमाल करने लगी हूँ तो मुझे भी नहीं पता कि इसका रिजल्ट कैसा आता है। ये शेड क्या है, ये कलर ही मैं फर्स्ट टाइम यूज़ करने वाली हूँ, क्योंकि इससे पहले मैं वैसे भी कलर्स का यूज़ नहीं करती थी। आ, मैं नेचुरल जो हीना पाउडर आता है उसे ही अपने बालों पे अप्लाई करती थी, क्योंकि मुझे नीड नहीं थी, क्योंकि मेरे ग्रे हेयर्स वाइट हेयर्स नहीं थे। बट राइट now पिछले कुछ टाइम से यहाँ सेंटर में मुझे पाँच सात ग्रे हेयर्स आने शुरू हो चुके हैं। आफ्टर थर्टी थर्टी टू नेचुरल है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, तो मुझे भी कोई ऐसी टेंशन नहीं है कि हाय मेरे ये ग्रे हेयर्स क्यों आ रहे हैं। आ, ये नेचुरल है, आफ्टर थर्टी टू आएंगे ही आएंगे, शुरुआत हो जाती है, तो वही शुरुआत हो चुकी है। तो इसलिए मैंने आ, कलर करने का फ़ैसला किया कि चलो अब हीना पाउडर को स्विच करते हैं कलर में, क्योंकि अभी तक मैंने हीना पाउडर का इस्तेमाल किया है, क्योंकि कहीं ना कहीं ना मुझे ऐसा लगता था कि कलर्स करने से कहीं ऐसा तो नहीं होगा कि मेरे बाल बहुत जल्दी वाइट होने शुरू हो जाएंगे। ये सब जो रहता है ना हम सबके मन में, बस वही था मेरे मन में भी। तो मैंने कभी अभी तक नहीं किया था यूज़, और मैं फ़र्स्ट टाइम इसका यूज़ करने वाली हूँ, क्योंकि इसके बारे में मैंने बहुत तारीफ़ सुनी है। ऐसा नहीं है कि वीडियोस में ही सुनी है, आ, मेरे कुछ क्लोज वन है जो इसका यूज़ करते हैं, उन्होंने भी मुझे बताया है कि इसको लगाने के बाद जो बाल हैं वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाते हैं, शाइनी हो जाते हैं। और जो सबसे मेन चीज़ है कि ये जो कलर है ना, ये आपका लंबे टाइम तक, मतलब ढाई से तीन महीने तक टिक जाता है। बालों के अकॉर्डिंग भी कुछ चीज़ें होती हैं, लेकिन ढाई तीन महीने तक ये टिक जाता है। तो ये भी एक बहुत अच्छी बात है कि रोज़ रोज़ करने की टेंशन नहीं रहेगी, तो इसलिए मैंने ये वाला मंगाया है। तो फर्स्ट टाइम अब मैं इसका यूज़ करने वाली हूँ, आपके सामने ही मैं इसका यूज़ करूँगी और रिज़ल्ट कैसा आएगा और ये कलर कैसा दिखेगा वो सब आपके साथ शेयर करती हूँ। तो चलो फटाफट से पहले आप इसकी डिटेलिंग देख लीजिए, then उसके बाद मैं इसका यूज़ करती हूँ और आपको इसका रिजल्ट दिखाती हूँ। तो चलिए मैं आपको इसकी डिटेलिंग दिखाती हूँ।
सो गाइज़ ये है L'Oreal Paris casting creme gloss. Price की अगर मैं इसकी बात करूं तो 550 रुपीज़ इसका प्राइस है। No ammonia glossy hair colour 13 glossy shades में अवेलेबल है ये। अगर मैं इसमें अपनी शेड की मैं बात करूं तो मैंने अपने लिए ऑर्डर किया है 550 मोहागनी एंड ये बहुत ही प्यारा शेड है गाइस, बहुत ही नेचुरल है। इसकी पैकेजिंग पे आप देख सकते हो, आपको सब कुछ बहुत अच्छे से मेंशन कर रखा है, आपको किस तरीके से यूज़ करना है, इंस्ट्रक्शन जो भी कुछ आप इंग्रेडिएंट्स की बात कर लो, बहुत अच्छी तरीके से उन्होंने मेंशन कर रखा है। किस तरीके से आपको अप्लाई करना है वो भी मेंशन कर रखा है एंड किस तरीके के जो haircolor होते हैं उन पर ये कलर कैसा जाएगा वो भी आपको यहाँ पे शेड इन्होंने दिखा रखा है, ब्लैक, डार्क ब्राउन या ब्राउन जैसा भी है। अंदर से आपको इसमें ये सब कुछ मिलता है। तो मैं आपको वन बाय वन दिखाती हूँ इसमें आपको क्या-क्या मिलता है। सबसे पहले आपको ये कलरेंट क्रीम मिलती है, then उसके बाद आपको इसमें डेवलपर मिलता है, इसमें आप मिक्स कर सकते हो क्रीम को।
और फिर इसमें आपको ये ग्लव्स मिल जाएंगे जिससे आपके हाथों पे कलर वगैरह ना लगे। एंड लास्ट में आपको ये रॉयल जेली मास्क मिलता है। एंड इसमें आपको एक इंस्ट्रक्शन पूरा कार्ड मिल रहा है जिसे आप अच्छी तरीके से पढ़ें और उसके बाद ही इसका यूज़ करें तो ज़्यादा अच्छा रहता है। पूरी डिटेलिंग होती है ना, वो सब आपको दे रखी है। अब आपको इसको यूज़ कैसे करना है, ये जो डेवलपर है ना, इसके जार में आपको ये पूरी जो ये क्रीम है ना पूरा देखिए अपनी हेयर लेंथ के अकॉर्डिंग होता है। मेरी हेयर लेंथ के अकॉर्डिंग ये पूरा जाएगा ही जाएगा। अगर आपके हेयर ग्रोथ कम है, लाइक अगर आपके सिर्फ शोल्डर तक बाल हैं तो आपका ना आधे आधे में काम चल जाएगा। तो दोनों को अच्छी तरीके से अब हमें मिक्स करना है बहुत बढ़िया तरीके से। और इस ये जो जार आपको मिल रहा है डेवलपर का, इसकी हेल्प से ही आपको इसे अप्लाई करना है। तो अच्छी तरीके से मैंने इसको मिक्स कर दिया है। तो अप्लाई करने से पहले ना मैं अपने फॉरहेड पे, अपने कानों पे, आ, मतलब जहाँ जहाँ रहता है कि हमारा कलर लग ना जाए, फिर ना स्किन पे कलर दिखता है, तो इसलिए फॉर सेफ्टी मैं यहाँ पे कोकोनट ऑयल का यूज़ कर रही हूँ। आप वैसलीन कुछ इस तरीके से कुछ चीज़ें लगा सकते हो, इससे क्या होता है ना आपके मतलब फॉरहेड पे, कानों पे ना कलर नहीं आएगा। तो अब मैं ग्लव्स पहन लूँगी ताकि मेरे हाथों में बिल्कुल भी ना कलर ना लगे। तो अब मैंने सेंटर पार्टीशन कर लिया है और वहाँ पर मैं अच्छे से कलर को लगाऊंगी। जैसा कि मैंने आपको बताया है ना कि मुझे सिर्फ जब मैं सेंटर पार्टीशन करती हूँ तब मुझे कुछ पाँच सात ग्रे हेयर्स दिखते हैं, उसके अलावा ना मुझे अभी वाइट हेयर्स या ग्रे हेयर्स की प्रॉब्लम नहीं है, तो उन्हें मैं अच्छे से कवर कर लूँगी। और उसके बाद क्या करना है, हमको बस पार्टीशन करते जाना है और कलर लगाते जाना है। इसमें आपको ना कलर की अच्छी खासी क्वांटिटी मिल रही है, जो कि आसानी से अगर आपके हेयर लेंथ मेरे जितने हैं ना तो बहुत आसानी से लग जाएंगे। तो आपको ना बस इतना ही ध्यान देना है, जब भी आप इस तरीके का कलर यूज़ करते हो तो आपने पहला अपना फोकस वहीं रखना है जहां आपको प्रॉब्लम है। अगर आपके वाइट हेयर्स, ग्रे हेयर्स जिस तरफ ज़्यादा हैं, पहले आप उन्हें अच्छे से कवर कर लीजिए, then उसके बाद अपनी पूरी हेयर लेंथ पे इसे लगा लीजिए। और पार्टीशन कर करके अब मैं इसे लगा लूँगी। बहुत आसान है इस जो ये डेवलपर का जार है इसके साथ लगाना बहुत ईजी हो जा रहा है। आप देख सकते हो बहुत आसानी से लग रहा है। और कलर कैसा आएगा ये तो अभी मैं भी नहीं जानती हूँ, क्योंकि मैं भी इसका यूज़ फर्स्ट टाइम कर रही हूँ, मेरा भी फर्स्ट एक्सपीरियंस है इस कलर को लेके। एंड I hope ये कलर अच्छा ही आए, क्योंकि मुझे ना बहुत ज़्यादा रेडिश एंड बहुत ज़्यादा ब्राउनिश जो कलर होते हैं ना वो अच्छे नहीं लगते हैं। तो मुझे बहुत ज़्यादा नेचुरल कलर अच्छे लगते हैं, आ, ऐसा नहीं बहुत ज़्यादा लाल या बहुत ज़्यादा ब्राउन मुझे नहीं पसंद। तो I hope ये कलर अच्छा ही जाए, क्योंकि फ़र्स्ट टाइम जब हम किसी चीज़ का यूज़ करते हैं ना तो हम काफ़ी ज़्यादा नर्वस हो जाते हैं। क्योंकि ये वॉइस ओवर मैं बाद में कर रही हूँ तो मैं आपको इतना ज़रूर कह सकती हूँ कि ये कलर बहुत अच्छा है। गाइस मैं आपको लास्ट पे दिखाऊंगी क्लिप कि ये जो दिन के टाइम ये कलर कैसा लगता है और जब आप धूप में रहते हो, सनलाइट में जाते हो तब ये कलर कैसा दिखता है, वो भी मैं आपको शो करूँगी।
आ, क्योंकि ना अभी आपको एकदम से जब मैं हेयर वॉश करूँगी आपको नहीं पता लगेगा, आप गीले बालों में क्या पता लगा पाओगे। तो मैं आपको बाद में वो क्लिप्स ऐड करके अभी दिखाऊंगी जब मैंने मॉर्निंग में इनकी क्लिप्स ली हैं सूखने के बाद। तो अब मैंने ना अपने बालों पे अच्छे से कलर लगा लिया है एंड अब जो बाकी का बचा हुआ है तो जो मेरी हेयर लेंथ है मैं उस पर अप्लाई कर लूँगी ताकि अच्छा सा शेड आए। मैं मैं चाहती हूँ ना मेरे पूरे बालों में अच्छा सा शेड आए। एक बार मैं इस तरह कॉम्ब का यूज़ ज़रूर करती हूँ ताकि जो भी कलर है ना वो अच्छे से मिक्स हो सके। तो कलर मेरा लग चुका है, तो अब मैं आधे घंटे बाद हेयर वॉश करके ना फिर आपको मिलती हूँ। तो मैंने अब हेयर वॉश कर लिया है और अभी मेरे बाल बिल्कुल गीले हैं तो अभी कलर आपको इतना अच्छा से नहीं पता लगेगा। तो मैं अब ये जो रॉयल जेली मास्क हमें मिला है इसको अप्लाई करूँगी। आ, मैंने बहुत सुना है कि इस मास्क के बाद आपके जो बाल हैं ना वो इतने ज़्यादा सिल्की स्मूथ हो जाते हैं, बहुत अच्छे, मतलब इतने स्मूथ हो जाएंगे। मैंने सुना तो ऐसे ही है, बाकी यूज़ करके ही पता लगेगा। तो बहुत अच्छी फ्रेगरेंस है इसकी और अब मैं बहुत अच्छे से अपने पूरे बालों पे, पूरी जो हेयर लेंथ है अच्छे से इस मास्क को लगाऊंगी और कुछ देर बाद हेयर वॉश करूंगी। एंड क्योंकि अभी ना रात हो चुकी है, रात का टाइम हो चुका है, तो मैं क्या करूँगी अब आपको मॉर्निंग में इसकी जो क्लिप्स होंगी सूखने के बाद ये कलर कैसा लग रहा है कैसा नहीं लग रहा है वो आपके साथ शेयर करूँगी, क्योंकि सूखने के बाद ही पता लगता है कि कलर कैसा आया है। तो अब यहाँ पर जो क्लिप मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ वो नेक्स्ट डे मॉर्निंग की है एंड आप मेरे बालों को देख सकते हो गाइस कि कितने ज़्यादा शाइनी, कितने स्मूथ लग रहे हैं। और ये ना मैं अभी घर के अंदर हूँ, मतलब बाहर से लाइट तो आ रही है, ये नेचुरल लाइट है, लेकिन घर के अंदर हूँ और आप देख सकते हो कुछ इस तरीके की शेड ये दिखेगा। अगर आपके आ, मतलब ब्लैक हेयर्स हैं, क्योंकि मेरे ब्लैक हेयर्स थे, ब्राउन नहीं थे, तो उस पर ये कलर इस तरीके से आया है। आपके अगर ब्राउन हेयर्स होंगे, आप कलर करोगे तो वो और अच्छे से दिखेगा। तो मुझे तो शेड ऐसा ही चाहिए था जो नेचुरल दिखे। एंड अब मैं आपको दिखाती हूँ सनलाइट में ये किस तरीके से दिखेगा। तो सनलाइट में भी आप देख सकते हो ये कितना नेचुरल दिख रहा है, एक अच्छी सी शेड दिखाई दे रही है, बालों का टेक्सचर बहुत अच्छा हो चुका है, बहुत स्मूथ हो चुका है। एंड रियली गाइस वो जो मास्क था ना उसने बहुत अच्छा काम किया है। तो मेरी पूरी कोशिश यही है कि आपको मैं दिखा पाऊँ कि जब आप सनलाइट में जाओगे तो शेड कैसा आएगा एंड घर के अंदर हो तो कैसा आएगा। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे अगर आप मेरे नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thank you, thanks for watching.